रनबीर की मॉमनीतु को ये special status दे चुकी है आलिया रिशी कपूर के बारे में कही ये unique बात आलिया भट और रनबीर कपूर के relationship की कहानी पिछले साल से लगातार सामने आ रही है आलिया और रनबीर की काफी सारी तस्वीरे भी सामने आती रहती है पिछले दिनों आलिया नियॉर्क में रनबीर कपूर के परिवार के साथ छुटियां भी बिता कराई हैं ऐसे में जागरन.com ने जब उनसे जानना चाहा कि रनबीर कपूर की मौम नीतू कपूर से उनकी खूब जमती है ऐसा तस्वीरों में दिखता है चुँकि नीतू हमेशा ही आलिया की तस्वीरें बड़े ही प्यारे कैप्शन के साथ शेर करती रहती है आलिया कहती हैं कि हाँ वेह रनबीर कपूर की मौम को बेहद पसंद करती है वह कहती हैं कि उन्हें नीतू कपूर में एक दोस्त नजर आती है आलिया कहती हैं कि मैं जब भी उनके साथ होती हूँ, बहुत खुश होती हूँ, बहुत शांत और रिलेक्स होती हूँ मुझे लगता है कि रणबीर कपूर ने जो शांत स्वभाव और जो भी उनकी खुबी है, सब नीतु कपूर से ही लिया है वह चिल करने वाले हैं, जिंदगी को लेकर बिंदास हैं यह सब्रवया उन्होंने मां से ही लिया है वही रिशी कबूर के बारे में आलिया कहती हैं कि आप जब रिशी जी के साथ होते हैं तो समझेए कि यहां मानना चाहिए कि वेह बहुत यूनिक हैं रिशी जी के साथ वक्त बिताते वक्त आप बस यही कर सकते हो कि आप उनको देखो और उनके साथ फन करो, चूंकि आप उनसे कुछ ले नहीं सकते रिशी कबूर एक ही रिशी कबूर हैं बतादें कि आलिया पिछले दिनों रशी कपूर और उनके परिवार के साथ नया साल मनाने गई थी जहां रणबीर कपूर का पुरा परिवार मौजूद था और आलिया को वहां काफी घरेलू माहौल मिला था माना जा रहा है कि आगामी साल में रणबीर और आलिया शादी भी कर सकते हैं हालाकि आलिया ने साफ कहा है कि फिलहाल वेह अपनी फिल्मों पर फोकस कर रही है आलिया की आने वाली फिल्म गली बॉय हैं जो कि 14 फरवरी को रिलीज हो रही है